Gradient of straight line joining two points यहनि gradient यह slope किस्ता से final की जा सकती है एक ऐसी line जो कि दो point के मिलने से बनती है For example, this is y-axis यह आपके पास y-axis है and this is x-axis चलिए थोड़ा से बहतर बनाते हैं and this is x-axis चलिए x-axis है, यह y-axis है, x-axis and y-axis अब let's say, let's say आपके पास एक point है and this point is located at this here, I mean, अगर आपके पास यह point है, जो कि जिसके coordinates है x1 and y1, एक और point है b, जिसके coordinates है x2 and y2, अब अगर आप जानते हैं कि दो points से सिर्फ एक straight line पास कर सकती है, अगर आप यह line draw करते हैं, ठीक है, यह अगर line draw करते हैं, basically, इस तरह से गर आप line draw करेंगे, तो यह basically एक ऐसी line है, जो कि दो points से पास करी है, ठीक है let's say, if line मुझूद ना भी हो, line ना भी, उसके मुझूद हमें पता है कि दो points से एक straight line पास कर सकती है, ठीक है, अब हमने final करने कि इस line की, यानि इस line L की, what is the slope, इसकी slope कितनी है, इसकी gradient कितनी है, क्या मतलब हुआ, कि अगर इसके अंदर मैं one unit X के अंदर change लेके आँँ, तो उसके लिए Y में कितना change आएगा, इसी तरह straight line की जो slope हो दिये, वो same रहती है, अगर आप देखेंगे, आप कोई से भी दो points ले रहेंगे, उसमें X में one unit change लेके आने पे, जो Y में change आएगी, वो all time क्या रहेगी, same run, और अगर आप top पर मूँ करते हैं, यह rise है, यह कौफी तफ़ा यह discuss कर चुके हैं, ठीक है, and what is slope, slope actually equal होती है, rise of a run, rise of a run, what is rise, rise क्या है, rise अगर आप देखें तो पहले आप, for example, आप एक certain height पे मुझूँ थे, let's say, वो height यह है, मैं अगर यहाँ पे show करूँ, तो अगर आप इस को ले लें, ठीक है, इस patch को ले लें, अगर आप इस part को ले लें, this is x and this is y, अगर आप देखें तो आप पहले x यहाँ पे मुझूद है, अब आप jump करके यहाँ पे आगे, ठीक है, अब jump करके आप कहाँ पे आगे, यहाँ पे आगे, इसका मतलब है, this point is x X1 this point is X to the change कितना आया sorry I'm not xy कि बात करेंगे this point is y1 and this point is y2 change कितना आया y2 minus y1 because हम change कि बात करें हम क्या बात करें change कि यह change कैसे आया because हम x के अंदर change लेका है x के लेका है यह या यह यह पर एकस वन यह था फिर आपने जब x1 को यहां से बढ़ा के यानि x1 पहले इतना था x1 को आपने यहां से बढ़ाया और यहां तक लिया है तो mean x यह point हो गया x2 तो basically what is this distance यह जो distance है यह क्या है x2 minus x1 x2 minus x1 इसका मतलब है कि आपने slope किसी को बागी m is equal to y2 minus y1 x2 minus x1 ठीक है यह basically आप यूं करेंगे तो आपके पास यह formula अगर आप apply करेंगे तो आपके पास किसी भी line की जो 2 point से pass करी उसकी slope आपके पास आ जाएगी for example अगर हम यहां पे एक case लेते हैं let's say अगर हम यूं बताया जाए कि एक point है P एक point है P जिसके coordinates है 2,4 एक point है Q जिसके coordinates है 6 चले माइनस 6, माइनस 8 माइनस 6, माइनस 8 अब हमें यूं बताया जा रहा है कि हमने slope find out करनी है एक ऐसी line की जो इन दो points से pass करी है of course एक point कि दरा कि दर लाई करते हैं graph के उपर for example जैसे यह first quadrant के अंदर लाई करता है यह third quadrant के अंदर लाई करता है तो जगर आप इन दोनों points को join करेंगे तो आपके पास एक line आए कि इसकी slope होगी ठीक है वो inclined जदा inclined towards x-axis होगी जदा inclined towards y-axis होगी ठीक है अब इस चीज़ को without graphing without graphing अगर हम इसको solve करना चाह रहे है तो किसे से कर सकते हैं straight away हमारे पास formula आप यहां पर क्या करेंगे this is x1 और यह क्या है y1 this is x2 यह क्या है y2 ठीक है and what is slope slope is equal to y2 minus y1 अबर x2 minus x1 यह इसको solve करने का पहुत simple सा तरीक है what is y2 minus 8 what is y1 4 what is x2 minus 6 what is x1 minus 2 minus 8 minus 4 is minus 12 or minus 4 minus 6 minus 2 is minus 8 negative negative से cancel तो यह आजएगा 3 times 4 3 times or 4 2 times 8 तो यह 3 by 2 3 by 2 slope कितनी आजएगी 3 by 2 3 by 2 जिसको गर आप decimal में लिखना चाहें तो यह बन जाएगा 1.5 slope कितनी है 1.5 which means कि अगर आप x में for example यह slope आजएगा यह अवर x के एकुलर ठीके चेंज इन वाय विद रिस्पेक्ट तो चेंज इन एक्स 1.5 mean कि अगर आपकी slope greater than 1 है mean कि x के अदर 1 unit change लेके आने पर y के अदर 1.5 unit change आएगा ठीक है so this is how जिस तर से हम जो है वो एक लाइन की जो दो पॉइंट से पास करी उसकी slope पॉइंट करते है